हाई अब्रिवन वेल्कुमिक तुवरी चैनल के अनिकेट्बूर आज की इस पीडियो में हम बात करने वाले हैं मल्टीपल हारिंग अपॉर्टिटी इस के बारे में लगवक दस से ज्याधा हारिंग के बारे में हम बात करने वाले हैं सो क्विकली डिसकस करेंगे आप एक वा वहती रीसेंट आपके होने वाली है अगर मैं बताओं कि यहां पे कोई भी बेच मेंसन नहीं है और ली ग्रेजुट एंग्रेजुट के लिए मैंसन किया गया है तो आपकी टूटली इसकिल बिसिस पर हरिंग वाली होनी वाली है अगर आपको बास रिलीवन डिसक्ल्स है आपके लिए काफी अच्छा चांस से काफी अच्छा रिस्पॉंस भी आपको आ सकता है आप बात करते हैं कि इस next sharing opportunity के बारे में जो clarity के तरप से होने वाले है as a asus की data analyst this is for connect का location and आपका hybrid mode में होने वाले है यहाँ पर criteria के बारे में बात कर लेते हैं business degree आपके पास होना चाहिए computer science information technology related field में strong focus on data analyst and data interpretation visualization okay so data analyst के यहाँ पर पॉपर्टरी है उसी की relevant यहाँ पर skills की requirement है जैसे के आपको tableau powerway की knowledge होना चाहिए आर python में आपको knowledge होना चाहिए software packages की and you should have problem solving and other skills also okay next hiring opportunity वहें बचला के तरप से they are hiring for junior software engineer in Hyderabad okay so this is for Hyderabad location यहाँ पर job trip का फ्रेसर होनी वाले फ्रेसर में आपले कर सकते है junior software engineer simply आपको क्या करने email id प्रवाइड करना है तो आपको submit करना application resume बगरा एटेज करके application को submit कर सकते है next hiring opportunity होनी वाले गाइज आपकी city के तरप से होनी वाले आपकी city के तरप से होनी वाले आपकी reference data services analyst one okay this is for good government location यहाँ पर बात कर लेते है responsibilities आपके क्या होगी qualification managing various data remediation work stream project knowledge and यहाँ पर capital markets environment जो आपका department होगा वो फाइनल से service का related department होनी वाले उसकी project पर आप काम करने वाले वाटे आप जो requirement है बेस्टर्स university degree हो equivalent experience if you have relevant experience क्योंकि आपका जो field होनी वाले है operation field तो काफी जारी students है तो non technical students है उनके लिए तो काफी जाए advantage होनी वाले operation की field में आपके काम करने वाले सीडी में आप apply कर सकते है नेक्शू hiring opportunity वो है yes technology की तरब से आपकी pure technical opportunity होनी वाले है वैस फ्रेसेस के लिए बहुत ही अच्छी hiring से आपको definitely इसमें apply कर देना चाहिए okay as a software engineer आप इसमें apply करने वाले है जो requirement हो है एक्सपे जिरू टू यर्स में definitely इसमें apply करने के लिए जो basic qualification experience है business degree आपके पास होना चाहिए for relevant experience पौर वियाई में आपके पास knowledge होना चाहिए अगर आपने certification बगरा कर रखे हैं कहीं सी भी certification आगर आपके पास है data से related पौर वियाई से related tableau बगरा तो आपके लिए काफी the advantage होने वाला है वेग्ग्राउंड जैसी के हापे database की तो definitely knowledge होना चाहिए ETL process के आपको understanding होना चाहिए तो आप इसमें apply कर सकते हैं तो software engineer पौर वियाई येस technology next हो hiring opportunity होने वाली अब हो है service now की तरब से service now की गई से हापे application close हो चुकी है अब service now के career page पर जाएंगे तो basically यहाँ पर आपको different openings मिल जाएंगे तो basically मैं service now की क्यों बता रहे हूं क्योंकि अभी service now के तरब से काफी अच्छी opportunities आने वाली हैं एक बर career page आप जाके जरूर चेक लेना अगर आप experience candidate है याँ आप फ्रेसर हैं तो definitely apply कर सकते हैं technical support के यहाँ पर opportunities हैं and software engineers के लिए opportunity है experience candidate के लिए तो बहुत जाए advantage होने वाला है and काफी अच्छी hiring से हाँ पर आभी recently pushed भी के गई है अगस्त में आज के दिन ही कल की दिन ही तो आप एक पर चेक कर लेना अभी जो phrases के लिए वो close भी है कुछ experience के लिए भी उपने कुछ phrases के लिए उपने कुछ फ्रेसर के लिए उपने सर्फस्नाव का career page आप एक बार चेक कर लेना डिपलोमा है टेक्निकल सेटिफिकेशन से इंफोर्मिशन टेक्नलोजी कम्विटर एंजिनिंग कम्विटर सन्सुलेटी डिसीप्लन मल्टिपल ब्रांच की स्टुएंट से आप अप्लाई कर सकते हैं सच कोई भी हाइट टेक्निकल स्किल्स की रिक्वर्मेंट नहीं मागी डिपलोमा तब इसमें अपलाई कर सकते हैं फ्रेशर भी डेफिरिटर लिजवल है अपलाई करने के लिए नेक्स्ट उ हारिंग ऑपोर्टरेटी होने वाले वाले वाइस डेल्टा क्यूब्स के दरब से होने वाले एज जूनियर सॉफ्टरेटी एंजिनियर फ्रेशर अपलाई करने के लिए दू यहाँ पर लोकेशन होने वाले तो आपका बैंगलोर है या अपका हिदराबाद होने वाले है एक्षन कमिकेसिंस इसके यूश्ट है वाधा टेक्निकल इसके यूश्ट है ओके नेक्स हो हारिंग ऑपोर्टरेटी होने वाली गाईस पर आपकी OK सब्सक्राइब करने वाले हैं बैसलेस इन कपूटर साइंस टेक्नोलजी इंजिरेंग मैथमेटेक्स डिलीटेट टेक्निकल इसकील्स की रिक्वर्मेंट है यहाँ जाबस्क्रिट के आपको नौलीज होना चाहिए जावा स्प्रिंग बूर्ट देसके आपको नौलीज होन यहाँ पे बैंगलोल की लोकेशन आपका होने वाला है यहाँ जो अपर्चनिटी है वो है डेवलाप सॉफ्ट्वेर प्रोडॉक्स विंडूस प्रेटफर्म यूजिंग माइक्रोस टेक्नोलोजी सी सी प्लस प्लस प्रोग्मिंग के आपको नौलीज होना चाहिए आपको हारेंग अपार्चैटी वो है क्वालकम के तरफ से जो हो सॉ सीटफेंग के लिए ऑंबर एक घसाफ मिपनेस क्किस टाइनौस के लिए पर best sense degree आपके पास होना चाहिए, relevant field में engineering आपका group होने वाला है, information system degree in engineering, computer science selected field में आपके पास degree होना चाहिए, so qualcomm में as a associate engineer आप apply कर सकते हैं, so इसमें भी apply कर देना, so in this video I have discussed about latest and multiple hiring opportunities, I hope you like this video, thank you guys, thanks for watching.